Welcome to SSS defence academy friends, आज के इस वीडियो सेशंस में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं Indian Navy MR का जो एग्जामिनेशंस 10 दिसंबर 2021 को फर्स्ट शिफ्ट में Colaba Mumbai सेंटर पे कंडक्ट हुआ था। तो जितने भी GK science मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस बने थे आज के इस वीडियो सेशंस में कंप्लीट कराने वाला हूं, इसलिए वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा बिना स्किप किए हुए। आपको जितने भी स्क्रीन पे क्वेश्चन देखने को मिलेगा वो 100% रियल और ऑथेंटिक है, क्योंकि मेरे यूट्यूब फैमिली के एक कैंडिडेट है दीपक जी, जिन्होंने मुझे व्हाट्सएप के थ्रू ये सारे क्वेश्चंस प्रोवाइड किया था। तो जितने भी Colaba Mumbai सेंटर के कैंडिडेट एग्जामिनेशन दिए हैं, आप लोग कमेंट्स बॉक्स में आप लोग कमेंट्स कीजिएगा कि यस सर मैं ये एग्जामिनेशन दिया था और यही क्वेश्चन एग्जैक्ट था, ताकि और भी कैंडिडेट आपके कमेंट्स को पढ़ सके और उन्हें बिलीव हो सके। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्रॉपर ढंग से सभी सेक्शंस वाइज क्वेश्चंस लिखा हूँ। जीके के मुझे लगभग 18 एग्जैक्ट क्वेश्चंस मिले हैं और साइंस के मुझे लगभग 10 क्वेश्चंस मिले हैं, मैथमेटिक्स के 7 क्वेश्चंस मिले हैं। ये बिल्कुल रियल क्वेश्चंस है फ्रेंड, देख सकते हैं प्रॉपर ढंग से मैं ये नोट्स बना लिया हूँ। और देखिए फ्रेंड्स, मैं बता दूं, वीडियो सेशंस एंड होने के बाद आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकेंगे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और सबको मैं बता दूं, जो भी चैनल पे नए कैंडिडेट आए हैं उनको मैं बता दूं कि यूट्यूब पे मात्र यही एक चैनल है जिस पे आपको रियल और ऑथेंटिक्स Navy MR के exam analysis, चाहे वो एसएसआर हो चाहे डबल ए हो, इसके अलावा Airforce, army, जितने भी डिफेंस के एग्जामिनेशंस होते हैं प्रॉपर ढंग से सबसे ज़्यादा कंटेंट मैं ही प्रोवाइड किया हूं और रियल और ऑथेंटिक्स। तो एक बार playlist को ज़रूर विजिट कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, देरी ना करते हुए सभी सेक्शंस को एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग जीके के सेक्शंस को देखेंगे और मैं एक बार फिर से thank you so much बोलूँगा दीपक जी को, जिन्होंने मुझे ये सारे क्वेश्चंस प्रोवाइड किया ताकि अन्य कैंडिडेट को जो नेक्स्ट एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और जो भी कैंडिडेट मतलब रह नहीं दे पाए हैं एग्जामिनेशंस, क्योंकि इस बार आप सभी जानते हैं कि ऑफलाइन मोड में एग्जामिनेशंस कंडक्ट हुआ है तो कम बच्चों को परसेंटेज वाइज बुलाया गया था, लेकिन जो नेक्स्ट वैकेंसी आएगा वो ऑनलाइन मोड में एग्जामिनेशंस कंडक्ट होगा, तो इसलिए आप लोग पढ़ाई को मतलब रेगुलर रखिएगा। तो चलिए देरी ना करते हुए सभी क्वेश्चंस को एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, कोंकणी तथा मराठी किस राज्य की भाषाएं हैं? तो देखिए कोंकणी जो है प्रॉपर गोवा में बोला जाता है और मराठी जो होता है महाराष्ट्र में बोला जाता है, तो इसलिए गोवा और महाराष्ट्र आंसर्स हो जाएगा।
क्वेश्चन सेकंड देखिए, इसरो का पूर्ण रूप क्या है? तो इसरो का मतलब फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन थर्ड देखिए, वास जो बास्केटबॉल होता है उसमें खिलाड़ियों की संख्या कितना होता है? तो होता है पाँच। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए, यहाँ पे कह रहा है कि नाबार्ड किससे संबंधित है? तो ये कृषि तथा ग्रामीण विकास से संबंधित है। ये बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर की है, देख लीजिएगा आप लोग यहाँ से आंसर्स मैच कर लीजिए। फाइव क्वेश्चन देखिए, पंकज आडवाणी का संबंध किस किससे है? तो देखिए ये जो पंकज आडवाणी है इनका संबंध बिलियर्ड्स और स्नूकर खेल से संबंधित है ये। क्वेश्चन सिक्स देखिए, विंग्स ऑफ फायर के पुस्तक के लेखक कौन है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम हैं। क्वेश्चन देखिए सेवन, स्पाइडरमैन का वास्तविक नाम क्या है? तो पीटर बेंजामिन पार्कर है। क्वेश्चन एट देखिए, 2020 में किन दो केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल किया गया है? तो देखिए दादर और नगर हवेली और दमन और दीव को सम्मिलित कर लिया गया है और इसका एक राजधानी हो गया है दमन। क्वेश्चन नाइन देखिए, 2024 में ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ होगा? तो पेरिस फ्रांस में होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार रिपीट हो रहा है। टेंथ देखिए, शक्कर का कटोरा किस देश को कहा जाता है? देश को पूछा गया है, तो क्यूबा देश को कहा जाता है। क्वेश्चन इलेवन देखिए, फुटबॉल मैच के मैच के मैदान की लंबाई कितना होता है? तो 100 से 110 मीटर होता है। क्वेश्चन देखिए ट्वेल्व, वियतनाम की राजधानी कहाँ है? तो हनोई है। क्वेश्चन थर्टीन देखिए, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं ये राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। क्वेश्चन फोर्टीन देखिए, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो वो थी एनी बेसेंट। क्वेश्चन देखिए फिफ्टीन, रथ यात्रा और एक और त्योहार दिया गया था का संबंध किस राज्य से है? तो उड़ीसा से संबंधित है, उड़ीसा राज्य से। सिक्सटीन देखिए, समुद्री जो समुद्र तटीय पुलिस अकादमी की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ हुई है? तो ये गुजरात में हुआ है। क्वेश्चन सेवेंटीन देखिए, इनमें से सबसे बड़ा कौन सा है? देखिए M B, G B, K B, T B दिया गया है, मतलब मेगाबाइट, गीगाबाइट, किलोबाइट और टेराबाइट। तो इसमें सबसे बड़ा है टेराबाइट, उसके बाद कौन सा है जी? गीगाबाइट, जी बी है, उसके बाद मेगाबाइट, एम बी है, उसके बाद के बी है। तो ये आप लोग क्रम याद रखिएगा। क्वेश्चन एटीन देखिए, बौद्ध मत के अनुसार जीवन का लक्ष्य डैश है, क्या है जी? कर्म, धर्म, निर्वाण, इनमें से सभी। तो इसका आंसर था निर्वाण। इसका देखिए मतलब होता है बुझा हुआ, यानी जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाना निर्वाण कहलाता है बौद्ध धर्म के अकॉर्डिंग, है ना।
अब देखिए यहाँ से साइंस के क्वेश्चन जो भी मिला है वो एग्जैक्ट लिखा हूँ। 19 देखिए, शीत रक्त, शीत रक्त वाली प्राणी है, तो देखिए मेढक, छिपकली, केचुआ, ये सभी शीत रक्त वाली प्राणी हैं, तो इनमें से सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए कह रहा है एम जी ओ एच के होल ट्वाइस यानी मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का बिलियन, बिलियन लाल लिटमस को नीला कर देता है, यह कैसा होगा, इसकी प्रकृति कैसी होगी, तो क्षार होगी। कोई भी विलयन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है तो क्षार होगा, यही ऑप्शंस में अकॉर्डिंग टू मेरे होगा। देखिए क्वेश्चन देखिए 21, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक है, तो विभवांतर का मात्रक है। क्वेश्चन देखिए 22, सूर्य में ऊर्जा, ऊर्जा होता है, ऊर्जा की उत्पत्ति का कारण क्या है, ये पूछा गया था, तो नाभिकीय संलयन होगा, या ऑप्शंस पे इस तरह लिखा गया होगा हाइड्रोजन नाभिकीयों के संलयन अभिक्रिया, तो यही बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि यही था लिखा, तो यही आंसर्स होगा। क्वेश्चन 23 देखिए, कार्य का मात्रक पूछा गया था, तो देखिए कार्य का मात्रक जूल होता है, आप सभी जानते हैं, सीजीएस मात्रक अर्ग होता है, तो याद रखिएगा। 24 देखिए, 1 न्यूटन का मान 1 न्यूटन इक्वल टू कितने डाइन के बराबर होता है, 1 न्यूटन तो 10 के पावर 5 डाइन के बराबर होता है। क्वेश्चन 25 देखिए, ताप बढ़ाने पर द्रव की सायनता डैश होती है। बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि द्रव की सायनता पूछा गया था, तो बहुत सारे बोल रहे थे गैस की, तो अगर द्रव की सायनता पूछा हो गया, ताप बढ़ाने पर द्रव की सायनता क्या होता है, तो घटता है। अगर ताप बढ़ाने पर यहाँ पर गैस होता तो वहाँ पर होता बढ़ती है, ठीक है। द्रव की स्थिति में घटती है सायनता और गैस की स्थिति में बढ़ती है, तो याद रखिएगा। 26 देखिए, रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को अलग कर अलग अलग किया जा सकता है ऊर्ध्वापातन विधि द्वारा, यानी सब्लिमेशन मेथड के द्वारा रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को अलग किया जा सकता है। 27 देखिए, लौंग क्या होता है, ऑप्शन था फल, सूखी पुष्पकली, जड़, तना, तो सूखी पुष्पकली होता है लौंग। 28 देखिए, शुष्क बर्फ कहाँ कहा जाता है, तो देखिए ठोस कार्बन डाइऑक्साइड CO2 को शुष्क बर्फ कहा जाता है। अब यहाँ से मैथमेटिक्स के क्वेश्चन देख लीजिए। 29 गोले का आयतन कितना होता है, very simple, four by three pi r cube होता है। अब देखिए 30, एक समचतुर्भुज बनाने के लिए दो आवश्यक दिए होना चाहिए, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग विकर्ण सही था। क्वेश्चन देखिए 31, यहाँ पर था ये ट्रिग्नोमेट्री का था, वैल्यू वाला मान पुट करके आपको निकालना था। Three sine square thirty degree यहाँ पर था, उसके बाद two cos square forty five degree, उसके बाद minus five tan square thirty degree का मान क्या होगा, तो बस यहाँ पर three multiply sine square thirty यानी तीस का यहाँ पर मान कितना होता है जी, साइन तीस का मान होगा एक बटा दो, तो इसका स्क्वायर कर दीजिए, यहाँ पर स्क्वायर किया हूँ। उसके बाद कॉस पैंतालीस का मान है कितना होता है एक बटा रूट दो, तो इसको भी स्क्वायर कीजिए क्योंकि कॉस स्क्वायर है, फिर माइनस है, माइनस दे दीजिए चिन्ह, यहाँ पर फाइव टेन स्क्वायर तीस है, टेन तीस का मान होता है एक बटा रूट तीन, स्क्वायर कर दीजिए यहाँ पर। बस आप सिंप्लीफिकेशन कीजिएगा तो एक बटा बारह आंसर्स निकल के आ जाएगा।
बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है। थर्टी टू देखिए, छत्तीस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर को किलोमीटर पर आवर घंटा में बदलना है। तो आप सभी जानते हैं कि मीटर पर सेकेंड को यदि किलोमीटर पर आवर में बदलना होता है तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं, अठारह बटा पाँच, यानी किलोमीटर पर आवर, माने ज़्यादा में जाते हैं तो अठारह बटा पाँच। अगर किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में आना होता है तो पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करके निकाल लेते हैं। तो हमें छत्तीस मीटर सेकेंड दिया गया है, इसे किलोमीटर में बदलना है तो अठारह बटा पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, बस कट पीट करेंगे तो एक सौ उनतीस पॉइंट सिक्स यहाँ पर आ जाएगा किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो छत्तीस मीटर पर सेकेंड बराबर हो जाएगा एक सौ उनतीस पॉइंट सिक्स किलोमीटर पर आवर्स के बराबर। अब देखिए यहाँ पर थर्टी थ्री, शक्कर के मूल्य में पच्चीस परसेंट की वृद्धि हो जाने पर एक परिवार को खपत में कितनी कमी करनी चाहिए जिससे आय पर कोई प्रभाव ना पड़े। तो जब भी ऐसे पूछ क्वेश्चन दिया जा रहा है किसी भी वस्तु को इतना परसेंट इंक्रीज किया जाए, वृद्धि किया जाए और उसके खपत में इतना कमी किया जाए तो क्या प्रभाव, मतलब आय पर क्या प्रभाव न पड़े। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप लोग एरो मेथड द्वारा बनाइएगा। तो ऐसे क्या कीजिए, शुरू में देखिएगा पच्चीस परसेंट की वृद्धि हो रहा है तो इसको आप पच्चीस लिख दीजिएगा, जितना भी की वृद्धि होगा, और इसके बट्टा में क्या कीजिएगा सौ में जोड़ के लिखिएगा जितना ऊपर वृद्धि हुआ होगा। तो सौ में पच्चीस का वृद्धि यहाँ पर हुआ तो एक सौ पच्चीस, और परसेंट में बदलने के लिए सौ परसेंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इसको कट पीट करेंगे आपको तो बीस परसेंट निकल के आ जाएगा। देखिए यहाँ पर मैंने सॉल्व कर दिया हूँ। देखिए थर्टी फोर यहाँ पर कह रहा है एक व्यापारी दो घड़ी को दो घड़ी को प्रत्येक को सौ रुपया में बेचता है, दो घड़ी को प्रत्येक को सौ सौ रुपया में बेचता है और उन्हें दस परसेंट का लाभ तथा दस परसेंट की हानि पर बेचता है, तो अंततः उसे कितना परसेंट का लाभ या हानि होगा। तो देखिए यहाँ पर सौ रुपया पर बेचता है, यहाँ इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर लाभ और हानि निकालना है परसेंट के रूप में, तो हमें दस परसेंट लाभ और दस परसेंट हानि देखना है। तो इसे क्या कीजिएगा, यहाँ पर बेचा जा रहा है यानी इसे हम लोग एरो मेथड द्वारा बना सकते हैं। देखिए सबसे पहले दस परसेंट का लाभ हुआ है, यानी सौ पर दस परसेंट का लाभ एक सौ दस पर ये बेचा होगा, ठीक है। उसके बाद दस परसेंट की हानि यानी सौ से दस परसेंट की हानि यानी नब्बे पे बेचा होगा, तो सौ एक सौ दस हो गया। अब यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए नब्बे और बट्टा में सौ कर दीजिए, इसको कट कीजिए, सौ से जीरो जीरो कट गया, ग्यारह नौ निन्यानवे, यहाँ पर निन्यानवे आया, यानी सौ से ये कितना कम है, एक, एक परसेंट, ठीक है। तो एक परसेंट का लॉस होगा। देखिए ऐसे क्वेश्चंस में हमेशा लॉस ही होता है, ठीक है। तो एक परसेंट का लॉस हो जाएगा। थर्टी फाइव देखिए यहाँ पर है पचपन व्यक्तियों का औसत वजन एक सौ साठ के जी है, ठीक है। इनमें से यदि एक सौ सत्तर के जी वाले पाँच व्यक्ति छोड़ दिए जाए तो शेष सदस्यों का औसत वजन कितना होगा। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे कि पचपन व्यक्तियों का जो वजन एक सौ साठ के जी है इसका योग कितना होगा। पचपन व्यक्तियों का योग होगा कितना, तो पचपन गुणे एक सौ साठ से मल्टीप्लाई करेंगे यानी अट्ठासी सौ क्या होगा, पचपन व्यक्तियों का वजन हो जाएगा, कुल योग निकल के आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद कह रहा है एक सौ सत्तर के जी वाले पाँच व्यक्ति है, तो एक सौ सत्तर वाले पाँच व्यक्ति हैं तो कुल योग कितना होगा, तो इसको एक सौ सत्तर को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ सौ पचास हो जाएगा।
तो हम अट्ठासी सौ में से आठ सौ पचास को घटा लेंगे। तो हम क्यों घटाएंगे, क्योंकि पाँच व्यक्ति यहाँ पर छोड़ दिए जाते हैं, माने चले जाते हैं, ठीक है। तो पचपन में से पाँच व्यक्ति चला गया तो उन पचास व्यक्तियों का योग टोटल कितना निकल के आएगा, तो यहाँ पे निकल के आएगा सात हज़ार नौ सौ पचास, ठीक है। अब ये जो योग निकल के आया है तो कह रहा है कि शेष सदस्यों का औसत वजन कितना होगा। तो देखिए पांच व्यक्ति चले गए हैं पचपन में से, तो पचास व्यक्ति बचे हैं, तो पचास व्यक्ति बचे हैं तो पचास से भाग दे देंगे टोटल योग में, तो हमारा वजन निकल के आ जाएगा शेष सदस्यों का। तो एक सौ उनसठ यहाँ पर कट करेंगे तो आपका एक सौ उनसठ के जी आ जाएगा शेष सदस्यों का औसत वजन। तो ये आंसर होगा। ये क्वेश्चन आया था थर्टी सिक्स, यहाँ पर इसको सरल करना था, एग्जैक्ट ऑप्शंस क्या था मुझे नहीं जानकारी था, ठीक है। तो ये रहा Navy MR का Colaba Mumbai सेंटर का टोटल क्वेश्चंस। I hope कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक कमेंट्स बॉक्स में मोटिवेशंस के तौर पे कमेंट्स जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।